Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप सब? आज मैं पालक की सब्ज़ी बनाऊंगी। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है और पालक हमारी हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। सब्ज़ी बनाने के लिए जो मैंने काफ़ी सारी पालक ली है। सबसे पहले हम पालक को अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो देखिए, मैंने पालक को अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसे हम कट कर लेंगे। जी मैं रफली कट कर रही हूँ क्योंकि हमें इसे बाद में ग्राइंड करना है पालक को, तो ज़्यादा बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है। हम इसे रफली कट कर लेंगे। सारी पालक को हम इसी तरह कट कर लेंगे। ये पालक की सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा गाइस। आप चाहे तो आलू पालक बना सकते हैं, पालक पनीर बना सकते हैं। आलू पालक और पालक पनीर बनाने की जो विधि है बिल्कुल सेम मेथड है जी। जी देखिए, मैंने सारी पालक को कट कर लिया है। अब एक कढ़ाई में मैंने पानी गर्म होने के लिए रखा हुआ था, तो जी देखिए अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम कटे हुए पालक डाल देंगे। धीरे धीरे करके हम पालक को इसमें डाल देंगे। पाँच मिनट के लिए हम पालक को पानी में बॉईल करेंगे। हमें पालक को इस ज़्यादा पकाना नहीं है पानी में, इसे थो, थोड़ा सा ही पकाएंगे। आपको मैं चेक करके भी बताऊंगी हमें किस स्टेज में इसे बाहर निकाल लेना है पानी में से। पाँच मिनट हो चुके हैं, तो मैं पालक को हल्का सा हाथों में लेकर दिखाऊंगी। जी देखिए, जब हम हाथों से इसे मसल रहे हैं तो आसानी से मसल हो रही हैं। इसे अब हम बंद कर देंगे गैस को और उस पालक को निकाल लेंगे। और जब हम इसे पालक को पानी में से निकालेंगे तो इसमें ठंडा पानी डालेंगे। जी देखिए, हम ठंडे पानी से इसे धोएंगे। ठंडा पानी से धोने से ये होगा कि जो पालक का कलर है बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा, लाइट नहीं होगा। जैसे भी हमारी पालक है, जो ग्रीन कलर है, बिल्कुल वैसे ही हमारे ये पालक का कलर रहेगा और सब्ज़ी देखने में बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। अब इसे पालक को हम ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसे ग्राइंड करेंगे। एक प्लेट में मैं इसे निकाल रही हूँ ठंडा होने के लिए। जी देखिए, जब ये ठंडी हो जाएगी तो हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। अब तड़का रेडी कर लेते हैं। तड़के के लिए जो मैंने प्याज लिए हैं, अदरक, लहसुन और टमाटर, इसे मैंने सभी चीज़ों को रफली ही चॉप किया हुआ है। एक कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए रखा हुआ है, तो इसमें हम साबुत धनिया और साबुत काली मिर्च डालेंगे। थोड़ा सा इसमें मैं जीरा डालूंगी, साबुत जीरा। अब इसमें हम प्याज, लहसुन और अदरक को डालकर हल्का सा भून लेंगे। हमें इसे ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, इसे हल्का सा ही भूनना है।
जब ये हल्का सा भुन जाएगा तब इसमें हम चॉप किए हुए टमाटर भी डाल देंगे और टमाटर को भी ज़्यादा हमें नहीं पकाना है, बस हल्का सा जब गल जाए टमाटर तब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और ये देखिए अब इसमें मैंने टमाटर डाल दिए हैं। टमाटर को भी हल्का सा भून लेंगे। जब ये हल्का सा गल जाएंगे टमाटर तो गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे। और जब ये सभी चीज़ें अच्छे से ठंडा हो जाएंगी तो इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। जी देखिए टमाटर हमारे गल चुके हैं। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और ठंडा होने के बाद इसे भी हम ग्राइंड कर लेंगे। पालक हमारी ठंडी हो चुकी है तो उसे हमने ग्राइंडर जार में डाल लिया है। तो अब इसे हम ग्राइंड कर लेंगे अच्छे से। जी देखिए पालक हमारी ग्राइंड हो चुकी है, कितना अच्छा कलर आया है। अब इसे हम निकाल लेंगे। ये देखिए सारी पालक को मैंने ग्राइंड करके निकाल लिया है और जो हमारा तड़का है उसे भी मैंने ग्राइंड कर लिया था और अब उसे मैंने एक कढ़ाई में डाल दिया है। जी देखिए अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, हल्दी पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च पाउडर डाला है मैंने, आप चाहे तो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। धनिया पाउडर डालेंगे थोड़ा सा। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी डाल दिया है। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम थोड़ी सी चीनी भी डालेंगे। चीनी डालने से सारे मसाले अच्छे से अपना फ्लेवर छोड़ देते हैं, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। मसालों का जो असली फ्लेवर होता है ना वो आ जाता है चीनी डालने से। तो हल्के से हम चीनी डाल देंगे। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाला हमारा रेडी है बिल्कुल सब्ज़ी बनाने के लिए। अब इसमें हम ग्राइंड की हुई जो हमारी पालक है उसे डाल देंगे। देखिए पालक का कलर कितना अच्छा आया है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें इसे पाँच मिनट के लिए पकाना है। आप चाहें तो ऐसे ही पालक की सब्ज़ी बना सकते हैं, चाहे तो इसमें आलू डाल सकते हैं, पनीर डाल सकते हैं। आलू पालक और पनीर पालक दोनों की रेसिपी जो सेम ही है। आज मैं आलू पालक बना रही हूँ तो मैंने आलू उबलने के लिए रखे हुए थे, तो आलू को मैंने छील कर उसके पीसेस कट कर लिए हैं। आपको दिखाती हूँ मैं। जी देखिए मैंने उबले हुए जो आलू लिए हैं जिसे मैंने पीसेस में कट कर लिया है। पाँच मिनट हो चुके हैं।
तो चेक कर लेते हैं हम पालक को। जो हमारी सब्ज़ी काफ़ी हद तक पक चुकी है पालक हमारी तो इसमें हम आलू डाल देंगे। आलू डालने के बाद हमें तीन से चार मिनट के लिए पालक को और पकाना है। इसे हम ढक के पका लेंगे ताकि हमारे जो आलू हैं पालक में अच्छे से मिक्स हो जाए तो सारा मसाला जो है, जो टेस्ट है पालक का, सारा आलू में भी आ जाए। तो इस तरह हम इसे पका लेंगे।
चेक कर लेते हैं। जी देखिए हमारी आलू पालक की सब्ज़ी बनके बिल्कुल रेडी है। जी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है गाइस, आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। आपको आज की जी मेरी रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा गाइस। Thanks for watching.